नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अम्बरीश पांडे। आप देख रहे हैं हमारा channel AmsTarget view, जिसमें आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, Rajasthan के बीकानेर से 30 किलोमीटर दूर देशनोक शहर में स्थित है Karni mata का मंदिर, जिसे चूहों वाली माता, चूहों वाला मंदिर या मूसक मंदिर के नाम से जाना जाता है। इस मंदिर में 20,000 से ज़्यादा चूहे हैं और इन्हें कब्बास कहा जाता है। मंदिर में इनकी पूजा की जाती है क्योंकि माना जाता है कि ये Karni mata के परिजन हैं जिन्होंने चूहे के रूप में जन्म लिया है। यह मंदिर 3 हिस्सों में बना है। इसका पहला हिस्सा सबसे बड़ा है, जहां पर हर शख्स को जाने नहीं दिया जाता है। दूसरे हिस्से में माता के दर्शन होते हैं, जहां एक पत्थर से हर समय पानी निकलता रहता है। कहते हैं कि महीने में एक बार इस पत्थर से खून की धारा भी निकलती है। ऐसा क्यों और कैसे होता है, यह आज तक किसी को ज्ञात नहीं है। दोस्तों, इस मंदिर को चूहों वाला मंदिर भी कहा जाता है। दोस्तों, जो Rajasthan के बीकानेर से 30 किलोमीटर दूर देशनोक शहर में स्थित है। Karni mata इस मंदिर की अधिष्ठात्री देवी हैं, जिनकी छत्र छाया में चूहों का साम्राज्य स्थापित है। इन चूहों में अधिकांश काले हैं, लेकिन कुछ सफ़ेद भी हैं जो काफ़ी दुर्लभ है। मान्यता है कि जिसे सफ़ेद चूहा दिख जाता है उसकी मनोकामना अवश्य पूर्ण हो जाती है। इस मंदिर में सफ़ेद चूहों को और भी आदर दिया जाता है क्योंकि उन्हें Karni mata उनके बेटों को अवतार माना जाता है। वैसे तो यहाँ अत्यधिक काले चूहे ही हैं, पर यहाँ बहुत थोड़ी मात्रा में सफ़ेद चूहे भी हैं। माना जाता है कि जिस किसी श्रद्धालु को सफ़ेद चूहा दिख जाए उसकी मन्नत अवश्य पूर्ण हो जाती है। आश्चर्यजनक यह है कि चूहे बिना किसी को नुकसान पहुंचाए मंदिर के परिसर में दौड़ते और भागते खेलते रहते हैं। वे लोगों के शरीर पे कूद फांद भी करते हैं, लेकिन किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। यहाँ ये इतनी संख्या में है कि लोग पांव उठा के सही से चल भी नहीं सकते, उन्हें पांव घसीट घसीट के चलना पड़ता है। लेकिन मंदिर के बाहर ये कभी भी नज़र नहीं आते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी और ये जानकारी अगर आपको काफ़ी अच्छी लगी दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब तथा बेल आइकन पर कर दीजिए क्लिक, ताकि मैं जो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मिलेंगे ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।